तो XGBoost जो है ये एक ऐसा एल्गोरिथम है जो इस वक्त छाया पड़ा है। रीजंस क्या है अभी हम देखते हैं उनको। XGBoost को हम एक्सट्रीम gradient boosting भी बोलते हैं, एक्सट्रीम gradient boosting। इसका मतलब क्या हुआ कि ये भी एक boosting बेस्ड एल्गोरिथम है। ऐसे ही है कि एक ट्री आया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, and so on and so forth. और ये बहुत ही नया एल्गोरिथम है। कितना नया एल्गोरिथम है आपको भी पता है। कब आया ये, किसी को पता है? पहला 1996 में आया अडेप्टिव boosting, दूसरा 2001 में, and this came in 2016। Total 7 साल हुए हैं इसको, ठीक है। और ये छाया क्यों है, इसकी रीजन ये है टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट के साथ साथ इसमें नई नई चीजें इनकॉर्पोरेट की हैं चेन एंड गोस्ट्रिन ने, अगर इसका एल्गोरिथम के जो इंट्रोड्यूस जिन्होंने करवाया, और इसमें ग्रेडियंट ट्री boosting का कॉन्सेप्ट उन्होंने लॉन्च किया है, ठीक है। ये क्यों बनाया गया था? To increase the speed and performance. ये दोनों चीजें क्यों जरूरी हैं किसी भी machine learning algorithm में? उसकी रीजन ये है कि जाहिर बात है डेटा जितना बड़ा होगा, अगर वो साल लगाएगा एक ट्रेन करने में मॉडल और बाद में पता चले अच्छा यार इसमें तो नमक नहीं डाला था या इसको ट्यून नहीं किया था, तो वो प्रॉब्लम कॉज करेगा, ठीक है। अब ये मॉडल दो चीजों पे काम करता है। जो पहले दोनों मॉडल हमने पढ़े हैं, अडेप्टिव boosting और रैंडम फॉरेस्ट, उन दोनों की मेजर खसूसियात ये ले लेता है ये वाला मॉडल। कौन कौन सी मेजर खसूसियात है? पहली मेजर खसूसियात, खासियत, एक तो ये सीक्वेंशियल ग्रो करता है ट्री को, दूसरी मिनिमाइज करता जाता है लॉस फंक्शन को, यानी कि ये ग्रेडियंट डिसेंट को यूज करके, यूजिंग जीडी, इसको भी हमने पढ़ना है अभी ग्रेडियंट डिसेंट को। Then इसको स्पीड को इंक्रीज करने के ये पैरेलल भी चलता है, ये पैरेलल भी ये प्रोसेसिंग करेगा टू इंक्रीज स्पीड। और उसके साथ इसका चौथा मेजर एडवांटेज ये है कि रेगुलराइजेशन पैरामीटर्स इंक्लूड करता है अपने अंदर।
ये चार इसके पॉइंट है, यानी कि अगर आपको रैंडम फॉरेस्ट पता है और अडेप्टिव boosting पता है तो gradient boosting उन दोनों का तकरीबन मजमुआ है। अब कुछ चीजें मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, जिनको नींद आ रही है मैं सामने से देख भी पा रहा हूँ, I know कि थोड़ा सा खुश्क सब्जेक्ट यहाँ पे हो जाता है, लेकिन अगर आप जरा ऐसे ऐसे कर लेना एक दफा तो आपकी नींद उड़ जाएगी, ठीक है। और इसके बाद अगर आप ब्लॉग पढ़ेंगे ना जो मैंने आपको सेंड किया तो आपको सारी समझ आ जाएगी, ठीक हो गया। तो बेस्ट पार्ट इसका ये है कि ये दोनों की खसूसियात रखता है। इसका मतलब जितने उसके एडवांटेज है जितने उसके एडवांटेज है, हुण ਤੁਹਾਡੀ नींद खुलेगी, फूक मारन लगा मैं। जितने उसके एडवांटेजेस हैं जितने दूसरे के एडवांटेजेस हैं, वो दोनों एडवांटेजेस को मिक्स करके ये बनाता है। अब इसमें सबसे बड़ा खतरा क्या होता है, मैं आपको पहले ड्रॉ करके दिखाता हूं थोड़ा सा, ये आपको फिर समझ आ जाएगी। ये था सीक्वेंशियल लर्निंग, ठीक है, एक ट्री, इसके बाद आया जी दूसरा ट्री, राइट। इसकी जो गलतियां थी यहां पे सुधारी गई, इसकी गलतियां यहां पे सुधरेंगी, तीसरा tree, so on and so forth. Sequential learning तो हो रही है, ग्रोथ हो रही है, साथ में पैरेलल फैशन में सब डेटा भी आपका डिवाइड हो रहा है, तो इसमें दोनों ही काम चल रहे हैं। मतलब हर ट्री में आपकी एक्यूरेसी बढ़ रही है हर स्टेप के ऊपर, ठीक है, और आपका डेटा हिस्सों में डिवाइड होके आपके पास मॉडल ट्रेनिंग हो रही है। इसका एक और मकसद है, जितनी अच्छी मॉडल ट्रेनिंग होती है उतने ही चांसेस होते हैं एक चीज के ओवरफिट होने के। ओवरफिट क्या है? फॉर एग्जाम्पल ये आपका मॉडल है, ये आपका मॉडल ट्रेन हो रहा है इस डेटा पे। होना तो ये चाहिए कि आपकी डायरेक्ट ये वाली लाइन ऐसे जनरलाइज करती जाए, ठीक है, मतलब सभी से मीन स्क्वायर्ड एरर जो है उसकी वो मिनिमम हो, राइट। ये मैं लीनियर रिग्रेशन की एग्जांपल दे रहा हूं आपको ओवरफिटिंग और अंडरफिटिंग की बात समझाने के लिए। अगर यही लाइन मैं हर पॉइंट से ऐसे गुजारना स्टार्ट कर दूं तो ये हो जाएगा ओवरफिटिंग, कि इतनी ज्यादा अच्छी ट्रेनिंग हो जाए वो उस डेटा पे तो अच्छा काम करेगी, लेकिन अगर कोई नया पॉइंट यहाँ पे आ गया ना तो इसकी प्रेडिक्शन ये होनी है, ये वाले पॉइंट, सही है, इसको कहते हैं ओवरफिटिंग, राइट। अब अगर ओवरफिटिंग आपके डेटा के अंदर होने के चांसेस हैं तो उसके अंदर आपको इस ओवरफिटिंग को मिनिमाइज करने के लिए कुछ कॉन्सेप्ट्स बताए जाते हैं, जो कॉन्सेप्ट क्या करते हैं, आपकी ओवरफिटिंग को कम करने के लिए हेल्प करते हैं। पहला कॉन्सेप्ट उसके अंदर है जो उसका नाम है रेगुलराइजेशन। रेगुलराइजेशन क्या होता है, इसको अगर आप, मैं आपको डेफिनेशन बताता हूं फिर आप इसको सर्च कीजिएगा। ये वो टर्म है जो डीप लर्निंग में बहुत ज्यादा यूज होनी है, बहुत ज्यादा, और machine learning के अंदर भी बहुत ज्यादा यूज होती है। रेगुलराइजेशन क्या होती है? रेगुलराइजेशन आपके मॉडल के अंदर ना आप पल्ले से उसको पेनल्टी डाल देते हैं, एरर हुई नहीं है लेकिन आप कहते हैं कि हुई है, समझ रहे हैं बात को? उसकी ओवरफिटिंग को रिड्यूस करने के लिए जो आप खुद से अपने मॉडल के अंदर एक्स्ट्रा पेनल्टी डालें उसको रेगुलराइजेशन बोलते हैं, ठीक है। और इसके अंदर रेगुलराइजेशन के पैरामीटर आप सेट कर सकते हैं टू रिड्यूस ओवरफिटिंग, ठीक है। और इसी कॉन्सेप्ट को कैलिब्रेशन भी बोलते हैं, किसी मॉडल को कैलिब्रेट करना भी बोलते हैं, सही है। अब होता क्या है, ये कहाँ पे काम करती है वो मैं आपको समझाता हूँ। ये अभी हमने पहला एक ट्री ट्रेन किया यहाँ पे, इससे हमारे पास यहाँ पे एरर आई। ये एरर हमें कौन बताता है? यहाँ पे एक लॉस फंक्शन होता है, वो हमें वैल्यू देता है कि इसका इतना लॉस है और एक्यूरेसी इतनी कम है। आप लॉस को कम करते जाते हैं, एक्यूरेसी को बढ़ाते जाते हैं, ठीक है। अगर वो लॉस जो है वो आपका पॉइंट फाइव है फॉर एग्जाम्पल, आप इसमें रेगुलराइजेशन फंक्शन ऐड करके इसको पॉइंट सिक्स समथिंग कर दें, मतलब इस लॉस को आप रेगुलराइजेशन के थ्रू ऑप्टिमाइज करना स्टार्ट कर दें कि जहां पे कम हो रहा है उसमें ऐड कर दें, जहां पे कम हो रहा है उसमें ऐड करते जाएं। ये जो टर्म आप ऐड करेंगे ओरिजिनल डेटा को वो बचा के रखेगा ओवरफिटिंग से, ठीक है। और इसकी दो टाइप्स होती हैं रेगुलराइजेशन की, जो इस, इस, अ, ग्रेडियंट XGBoost के बाद मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। One of them is L one regularization and the other one is L two. एक को लासो रिग्रेशन बोलते हैं, एक को रिज रिग्रेशन बोलते हैं, अगर आपको याद हो। नहीं याद तो हम इसको देखेंगे क्योंकि हमने ये पाइथन के चिल्ला 2023 के अंदर भी देखा था, लासो एंड रिज रिग्रेशन। और ये जो लॉस एंड ऑप्टिमाइज फंक्शन होता है ना, ये डीप लर्निंग के अंदर भी ये कॉन्सेप्ट यूज होगा। तो यहाँ पे तो हम इस तरीके से इसे लेके आ रहे हैं नीचे को और इसके लॉस को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं। डीप लर्निंग के अंदर बाकायदा आपके पास फॉरवर्ड और बैकवर्ड प्रोपेगेशन होती है, then we will see that later on, ठीक है। इसके एडवांटेजेस क्या हैं XGBoost के? XGBoost जो है, नाम जाहिर कर रहा है इसका एक्सट्रीम gradient boosting. एक्सट्रीम का लफ्ज आ गया तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये स्पीडी है दूसरों से, efficient than others, many others, मैं ये कहूंगा, ठीक है। Do not overfit.
इसमें ओवरफिटिंग होती नहीं है क्योंकि हमारे पास रेगुलराइजेशन पैरामीटर है। इसका मतलब क्या है, अगर ओवरफिटिंग नहीं होती तो हो सकता है अंडरफिटिंग हो जाए, सही है। उसको बचाने के लिए वो दो टर्म्स जो मैंने आपको बताई हैं उस पैरामीटर को हम सेट करते हैं एल टू और एल वन को। We will see that later on जब हम इसकी कोडिंग करेंगे और उसके अंदर ये हम फर्दर ऑप्टिमाइज करके देखेंगे, ठीक है। ये डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड है, आम बंदे को इजीली समझ नहीं आता। ये जो मैं चीज लिख रहा हूँ ना, difficult to understand, easy to understand, इसके पीछे इक्वेशंस हैं, ठीक है। जो मैथमेटिकल इक्वेशंस की मैं बात कर रहा हूँ वो चीजें हैं, बाकी पैरामीटर्स तो इसके समझ आ जाएंगे आपको। अब इसकी एक और मैं आपको खासियत ये बता देता हूँ, अगर दोनों का मजमुआ है ये, तो अगर दोनों की चीजें हमने यूज की हैं अडेप्टिव boosting और gradient boosting की, फर्दर मोर हमने इसके अंदर रेगुलराइजेशन भी ऐड की, तो इसका मतलब इसके हाइपर पैरामीटर्स दोनों से ज्यादा होंगे, are more than both others. कितने ज्यादा होंगे, मैं कुछ के नाम यहाँ पे लिख देता हूँ। इसमें लर्निंग रेट भी आएगा, रीजन क्या है, क्योंकि सिक्वेंशियल चल रहा है ऊपर से नीचे। इसके अंदर कॉलम सब सैम्पलिंग भी आएगा कि आपके पास सब सैम्पलिंग आपने कैसे करनी है और कितनी करनी है। अगर ये आएगा तो इसके साथ आपके पास different other parameters, for example जैसे हमने आपको बताया था डेप्थ ऑफ ट्री भी आएगा इसके अंदर। डेप्थ ऑफ ट्री के बाद आपके पास ये भी आएगा कि नंबर ऑफ डिसीजन ट्रीज कितने रखने हैं। लेकिन मैं यहाँ पे चीदा चीदा लिखता हूँ क्योंकि बाकी आपने पहले पढ़ लिए होंगे। रेगुलराइजेशन रेट मतलब कितना ज्यादा पेनल्टी को वहां पे लगाना है और कब कब लगाना है, ठीक है। हम वहां पे क्राइटेरिया देते हैं कि जब लॉस यहाँ पे पहुंचे फिर पेनल्टी लगा दो, तो इस तरीके से हम इसको ऑप्टिमाइज करते हैं। बाकी trees, maximum trees, child node, splitting, estimator, वो सारा कुछ आपको पहले से पता है, वो आप लगा सकते हैं। अगर आपने कब यूज करना है इसको, you use XGBoost जब आपको speed चाहिए हो और बहुत एक्यूरेट आउटपुट चाहिए हो। अब आप कहेंगे कि हर दफा एक्यूरेट ही चाहिए, कौन बंदा है जो कहता है एक्यूरेसी नहीं चाहिए? कुछ लोग हैं जो सिर्फ ट्रेंड चेक करने के लिए मॉडल को रन करते हैं, उनका कोई टूल बनाना मकसद नहीं होता। तो eXtreme Gradient Boosting जो है आपको तब यूज कर सकते हैं जब आपकी एक्यूरेसी अप्रूव करनी हो। स्पीड वाकई में चाहिए होती है, लेकिन ज़ाहिर बात है अगर आपको बेसिक्स नहीं पता होंगे तो फिर एडवांस लेवल कैसे पता होगा, राइट? तो अडेप्टिव boosting अगर आप यूज करेंगे तो यू कैन एक्चुअली सी कि उसमें ये मसला है, इसी वजह से तो नई चीज़ आई है। मतलब मैं बता देता हूँ कि 2016 से पहले जो लोग थे ये उनके लिए चीज़ें थी कि gradient boosting नहीं है, या तो आपने रैंडम फॉरेस्ट यूज करना है या आपने करना है अडेप्टिव boosting, ठीक है। तो अब जाहिर बात है 2016 के बाद अगर ये आ गई तो लोग कुछ ट्रेडिशनल होते हैं, वो कहते हैं नहीं अडेप्टिव boosting ने अच्छा काम किया था, हम वही यूज करेंगे, so they can do it, no problem, ठीक है। अब ये डिसीजन लेना कि इन तीनों में से कौन सा कब कैसे कहाँ पे यूज होना है, ठीक है, ये डिपेंड करता है आपके डेटा सेट पे। मैं हमेशा आपको कहता हूँ जब भी कोई क्वेश्चन पूछे ना कौन सा मॉडल कहाँ पे, हर बंदा ही ये कहता है डेटा सेट पे डिपेंड करता है, फीचर्स पे डिपेंड करता है, डायमेंशंस पे डिपेंड करता है, डेटा सेट की सैम्पलिंग पे डिपेंड करता है, आपकी मल्टी कोलिनियरिटी पे डिपेंड करता है, ठीक है, आपको कितना एक्यूरेट मॉडल चाहिए उस पर डिपेंड करता है, आपका नॉलेज कितना है उस पर डिपेंड करता है। जितनी मैंने चीजें आपको बताई ना पहले, उस पर सभी पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर आपने डिस्टिंक्शन लेनी हो ना तीनों की कि कौन सा ज्यादा बेस्ट काम करता है और कौन सा कम बेस्ट काम करता है, एक्यूरेट सबसे XGBoost है, ठीक है, रैंडम फॉरेस्ट जो है वो भी एक्यूरेट है लेकिन उसकी एक्यूरेसी XGBoost से कम है, but random forest is much more useful in some kind of data set जहां पे आपके पास लो नॉइजी डेटा, आउटलायर्स का डेटा, ठीक है। और फिर अडेप्टिव boosting कहाँ पे यूज होता है, मोस्टली बाइनरी क्लासिफिकेशन वगैरह के लिए, and there are many many other examples of that. अब किसी का दिमाग हिला होगा तो वो अकेला डिसीजन ट्री यूज करेगा ना, क्या ख्याल है? दिमाग हिले से मुराद है अगर किसी को नहीं पता कि डिसीजन ट्री सिर्फ एक बेसिस है, इसके अलावा इसको इकट्ठा करके हमें तीन मॉडल्स या चार मॉडल्स मिलते हैं जो मैंने अभी आपको बताए हैं, तीन, रैंडम फॉरेस्ट, XGBoost और अडेप्टिव बूस्ट। इसके अलावा भी दो मॉडल हैं जो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। उसमें पहला है आपका catboost, मैं यहाँ भी आपको इसी, इसी के अंदर दिखा देता हूँ। Catboost जो है, catboost ये बिल्ली बूस्ट नहीं है, ठीक है। मेन डिफरेंस इसमें ये होता है, इसमें जो ग्रोइंग डिसीजन ट्री होता है ना, वो categorical वेरिएबल के लिए बहुत अच्छा आता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्लासिफिकेशन की जो टेक्निक्स हैं वो इफ एल्स की कंडीशन जो हैं वो categorical वेरिएबल्स को सपोर्ट ज्यादा करती हैं, ठीक है। अगर आप इतना याद रख लें तो catboost यानी कि categorical बूस्ट, categorical फीचर्स के लिए अच्छा काम करता है। अब अगली चीज जो है LightGBM आता है हमारे पास। Catboost जो है ये भी boosting algorithm है, इसके अंदर categorical वेरिएबल्स हो जाएंगे। LightGBM में क्या है, लाइट gradient boosting मशीन होती है ये।
और यहाँ पे अच्छा मुझे एक बात बताएं, फोटोसिंथेसिस का आपको पता है कि कहाँ, कैसे स्टार्ट होती है? लाइट कहाँ पे पड़ती है फोटोसिंथेसिस से? पत्तों पे, लीव्स पे। बात समझ आ गई आपको। ये एल्गोरिथम लीफ वाइज काम करता है, लीफ नोड वाइज काम करता है कि एक लीफ पे पहले काम चल रहा होता है, फिर दूसरे लीफ पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करता है, यानी कि ये ऐसे स्टार्ट हुआ, एक लीफ पे गया, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, समथिंग लाइक दैट। तो पैरेलल फैशन के अंदर ही चलता है, लेकिन ये लीफ वाइज चलता है। क्या होता है leaf wise? At a single time only one leaf from the whole tree will be grown, सही है। इसी वजह से इसको LightGBM बोला जाता है। बाय द वे जो मैंने एनालॉजी बताई है ये मैंने अपने याद करने के लिए रखी हुई है, आप अपनी कोई बना सकते हैं। तो मैंने LightGBM को इस तरीके से याद रखा हुआ है। और ये कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये दो algorithm XGBoost, adaptive boost और, uh, gradient boosting का जो, uh, रैंडम फॉरेस्ट एल्गोरिथम है, ये ज्यादा अच्छे काम करते हैं। इनकी कोडिंग अभी हम करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक और चीज आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पे अगर आपको कभी gradient boosting का पूछा जाए तो अब आपको वो तो समझ आ गई है ना gradient boosting क्या होती है। नहीं समझ आई तो प्लीज दो मिनट लगा के देखिएगा कि gradient boosting क्या है और उसको कैसे हम अंडर, अंडरस्टैंड कर सकते हैं, नॉट अंडरएस्टिमेट। Gradient boosting क्या होती है? जो boosting का स्टार्ट मैंने बताया ना आपको, वही gradient boosting होती है सिंपली। यानी कि एक weak learner से आपका डिसीजन ट्री बनता है, फिर उससे दूसरा, फिर उससे आगे वाला, ठीक है, ये बनता जाता है। पहला जो डिसीजन ट्री है वो जब आपको देता है रेजिडुअल्स देता है। रेजिडुअल्स का पता है ना, जब सिंपल लीनियर रिग्रेशन में हमने देखे थे आपका डिस्टेंस जो होता है एक पॉइंट का एक लाइन के साथ, ठीक है, रेजिडुअल्स हमें देता है। दूसरा ट्री क्या करता है, इन रेजिडुअल्स को कम करता है, तीसरा ट्री और कम करता है, चौथा और कम करता है। तो ये gradient wise at the end ये जीरो जब हो जाता है रेजिडुअल या मिनिमम हो जाता है, उस वक्त आपके पास एक स्ट्रॉन्ग ट्री आता है। तो ग्रेडियंट, gradient boosting का भी मतलब ये है, ग्रेडियंट अगर आप आ, आर्टिस्ट है ना तो आपको ज्यादा पता होगा ग्रेडियंट क्या होता है, नहीं आर्टिस्ट तो मैं आपको समझा देता हूँ। हीट मैप हमने बनाए थे, उसके अंदर एक इस तरीके से बार आ रही होती थी, यहाँ पे होता था जीरो, यहाँ पे माइनस वन है, यहाँ पे प्लस वन है, तो यहाँ से कलर फेड होके दूसरी साइड पे डार्क हो रहा होता था। मतलब आहिस्ता आहिस्ता कलर का आना और डार्क हो जाना या ऊपर से पीछे फेड हो जाना। तो gradient boosting भी यही है कि वीक से स्ट्रांग होते जाना चीज का। ग्रेडियंट, ग्रेडियंट का मतलब होता है वीक से स्ट्रांग। अगर आपको नहीं समझ आई अभी भी तो मैं ग्रेडियंट की एग्जांपल आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ग्रेडियंट देख लें, हर जगह पे किसी ना किसी चीज का लिंक निकल आता है। मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ, आपको वहां पे नजर आ जाएगा। ये है जी ग्रेडियंट। अगर आप इसको देखें तो इस तरीके से होता है ग्रेडियंट कि एक यहां से लाइट ब्लू कलर निकले और यहां पे स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है, राइट, मतलब वीक से स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। इसी तरीके से अगर आप सिंगल कलर ग्रेडियंट देखें तो आपका लाइट से वो डार्क होता जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ब्लू कलर का यहां से ग्रेडियंट निकालूं, समथिंग लाइक दिस, एक तरफ से दूसरी तरफ वो डार्क होता जा रहा होता है, मतलब ये कि लाइट से डार्क की तरफ जाना, वीक से स्ट्रॉन्ग की तरफ जाना। तो इस तरीके से आपका gradient boost जो है वो काम करता है। अब ये algorithms आपको नजर आ गए होंगे, आपने इनको देख भी लिया होगा, आपने ब्लॉग भी पढ़ लिया होगा। अगर नहीं पढ़ा तो प्लीज पढ़ लें, क्योंकि मेरा मानना है कि जो बंदा पढ़ता है वो कामयाब जल्दी होता है। मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ।